दोस्तों, क्या आपके चैनल पर भी एक पॉपअप मैसेज बनकर आया है कोपा का? और कोपा क्या होता है, कोपा क्या काम करता है, अगर आप एक यूट्यूबर हैं अगर तो आपके साथ क्या गलत हो सकता है और क्या सही हो सकता है, अगर आप कोपा के अंतर्गत आएंगे तो आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prabhakar, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि अभी आपको स्क्रीन पर एक स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा, अगर आपके मोबाइल पर कुछ इस तरीके से एक पॉपअप वाला मैसेज बनकर आया होगा तो आपको थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है और थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि क्या करना चाहिए अब और क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बता दूं कि कोपा का मतलब क्या होता है। Children online privacy protection act. Children online privacy protection act के अंतर्गत अगर आपकी वीडियोज आती है कोई तो आपको एस करने की ज़रूरत है, आपको सेटिंग करने की एक ज़रूरत है जो कि यूट्यूब ने अपने फीचर में ऐड कर दी है उस सेटिंग को। और उस सेटिंग को कैसे आप करेंगे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, लेकिन थोड़ा सा आप कोपा के बारे में जान लीजिए। दोस्तों, कोपा का मतलब ये होता है कि अगर आपके कंट्रीज का है कि आपका एज 18 साल से अगर ज़्यादा है तो आप 18 प्लस हैं, आप अपने देश के नागरिक हैं, आपको वोट देने का अधिकार है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप चिल्ड्रेन नहीं आते हैं। लेकिन अगर 18 साल से कम जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उन्हें हम यहाँ पर कोपा के अंतर्गत लेंगे। कोपा के अंतर्गत वो बच्चे आते हैं जो आपकी वीडियोस देखते हैं, या अगर आपने अपनी वीडियोज में उन बच्चों का यूज किया है, उन बच्चों से कोई एक्ट करवाया है, कॉमेडी वीडियो या कुछ भी ऐसा वैसा अगर डाल रखा है आपने अपने चैनल पर, तो आपको सावधानी से काम लेना चाहिए, आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी चाहिए। दोस्तों, यहां पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी वीडियोज को बच्चे देखते हैं तो भी आप इसके अंतर्गत आएंगे, और अगर आपने अपनी वीडियोज में बच्चों का यूज किया है तो भी आप इसके अंतर्गत आएंगे। लेकिन कोपा कोई नया चीज नहीं है, कोपा यूएस में भी ये पहले से चल रहा है, अभी इंडिया में ये अपडेट किया जा रहा है। यूएस में तेरह साल से छोटे बच्चों का यूज करना कोपा के अंतर्गत आता है। ये आपको क्लियर हो गया होगा कि कोपा का मेन मतलब क्या है। अब आपको सेटिंग क्या करनी है, आइए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर वहीं पर मैं आपको बता देता हूं और आपको ये भी बताऊंगा कि क्या नुकसान आपको होगा अगर आप कोपा के अंतर्गत आएंगे और क्या बेनिफिट होगा। दोस्तों, यहां पर आपको एक काम करना है, अपने यूट्यूब चैनल पर चैनल पर जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। यहां पर मैं एक दोबारा यूट्यूब ओपन कर लेता हूं आपको बताने के लिए। आप यूट्यूब ओपन कर लेना और यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको अपने लोगो पर क्लिक करना है। जैसा कि अभी मेरे चैनल का लोगो यहाँ पर दिख रहा है और इस लोगो पर मैं क्लिक करूंगा। इस लोगो पर क्लिक करने के बाद यहाँ यूट्यूब स्टूडियो में आ जाना है। पहले यूट्यूब स्टूडियो बेटा दिखता था, लेकिन बेटा हट चुका है, अब स्टूडियो दिख रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप एक बार इस पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक सेटिंग का ऑप्शन आएगा नीचे, और इस सेटिंग को क्लिक करेंगे इस सेटिंग पर, और सेटिंग पर क्लिक करने के बाद चैनल पर क्लिक करेंगे। चैनल पर क्लिक करने के बाद एडवांस सेटिंग में आएंगे और यहीं पर दिख रहा है do you want to set your channels as made for kid. अगर आपका चैनल बच्चों से रिलेटेड है तो आपको यहां पर क्लिक करने की जरूरत है। ये आपको पता चल गया।
यस करना है और नो करना है, दो ऑप्शन कर देना है। लेकिन अब आप ये जान लीजिए कि आपको नुकसान क्या हो सकता है मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप यस करेंगे तो आपके चैनल पर अगर बच्चों से रिलेटेड कंटेंट पाए गए तो। तो यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ, एक पीडीएफ है मेरे पास, जो पीडीएफ मैंने खोल रखी है, यहाँ पर ओपन कर रखी है। और यहाँ पर मैं नीचे आऊँगा, थोड़ा सा आपको बताने के लिए ही जो चीज़ें ज़रूरी है वो मैं बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपके चैनल पर आपकी वीडियो और लाइव स्ट्रीमिंग बच्चों से रिलेटेड होती है, तो आपके साथ ये सारी चीज़ें हट जाएंगी, आपके चैनल पर ये सारी चीज़ें नहीं दिखेंगी। इसमें है पर्सनल एडवर्टाइजिंग, जिससे आपकी पेमेंट थोड़ी सी कम हो जाएगी, डिस्क्रीज हो जाएगी आपकी अर्निंग, और कमेंट हट जाएगा, आपका चैनल ब्रांडिंग वाटरमार्क हट जाएगा, जो कि ब्रांडिंग यहाँ पर दिखता है, और डोनेट बटन हट जाएगा, info card of end screen हट जाएगा, लाइव चैट हट जाएगा, लाइव चैट डोनेशन हट जाएगा, प्लेबैक इन मिनी प्लेयर हट जाएगा, सुपर चैट सुपर स्टिकर हट जाएगा, सेव प्लेलिस्ट हट जाएगा। अगर आपकी वीडियो ही और लाइव स्ट्रीम कुछ कंटेंट इसमें कोपा के रिलेटेड आते हैं तो। अब यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि अगर आपका पूरा चैनल ही बच्चों से रिलेटेड है तो आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं मिलने वाली हैं, ये आप देख लीजिए। यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी, स्टोरी, द कम्युनिटी टैब और नोटिफिकेशन बेल। अब यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर बोल्ड करके रखा गया है कि what happened if set my audience incorrectly. तो यहाँ पर एक जो बोल्ड करके रखा गया है, इसको मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ थोड़ा सा आपको बताने के लिए। और यहाँ पर लिखा हुआ है, हालांकि अपने दर्शकों को आपके लिए सेट करने के लिए हमारे सिस्टम पर भरोसा ना करें, क्योंकि हमारे सिस्टम में कंटेंट की पहचान नहीं कर सकते हैं जिन्हें एफटीसी या अन्य अधिकारी मानते हैं। ठीक है, तो आप ये एक निवेदन किया गया है यूट्यूब की तरफ से कि भैया आप गड़बड़ ना करें, आपका जो जैसा कैटेगरी है वैसे ही आप यूज करें। यस है तो यस कर दीजिए, नो है तो नो कर दीजिए। फिर यहाँ पर बताया गया है कि how do I know if you set my video audience correctly, अगर मैंने सही काम किया है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, यूट्यूब ने ये बताया है, इसमें पूरा इसका खर्रा है। और यहाँ पर देख लीजिए, what do I do if YouTube says my video is made for kids but disagree. यहाँ पर इसका कहने का मतलब है कि अगर मेरी वीडियोज पर यूट्यूब कहता है कि बच्चा आपने यूज किया है, बच्चे आपकी वीडियो देखते हैं, लेकिन आपको लगता है कि इसमें बच्चे का कोई कंटेंट कंटेंट है ही नहीं, तो आप वहां पर क्या कर सकते हैं, आप वीडियोज पर अपने जाकर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके मेड फॉर किड्स पर क्लिक कर देना है। फिर क्लिक करें रिव्यू ऑडियंस सेटिंग पर क्लिक करना और उसके बाद अंडर ऑडियंस फिर सेलेक्ट करना no it's not made for kids. यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना। ठीक है, अब आपको ये पता चल गया होगा आपको नुकसान क्या होगा मेरे दोस्त। अब आगे आपको मैं बताता हूं कि आप अपने मोबाइल पर किस तरीके से कर पाएंगे। सबसे पहले आपको अपने वाई टी स्टूडियो को ओपन करना है। यूट्यूब स्टूडियो का एक ऐप आता है, अगर डाउनलोड नहीं कर रखा तो उसे कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर ये दिख रहा है, इसको मैं क्लिक करता हूँ इस पर।
जब मैं इस पर क्लिक करूंगा मेरे सामने मेरी सारी वीडियो जाए जाएगी, मेरे चैनल का डैशबोर्ड ओपन होगा। अब मैं किसी भी वीडियोज को ओपन करता हूं। यहाँ पर जैसे ही किसी भी वीडियोज को ओपन करूंगा, ऊपर एक ये एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है। एडवांस सेटिंग के ऑप्शन के बाद यहाँ पर मैं नीचे आ जाऊंगा और फिर यहाँ पर मुझे ऑडियंस, ऑडियंस लिखा हुआ है, is this video made for kids. अगर आप वीडियो मेड फॉर किड्स के लिए बनाते हैं, अगर आपका चैनल है किड्स के लिए, तो आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर नॉट सिलेक्टेड लिखा है, इस पर क्लिक करिए और इन दोनों में से कर दीजिए। अगर आप किड्स के लिए वीडियोज़ बनाते हैं तो आपको यस पर क्लिक करना है और अगर नहीं बनाते तो नो पर क्लिक करना है। और कुछ जानकारियाँ भी यहाँ पर है जो कि क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ऐसे ही तमाम लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए। मिलूंगा मैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।